यशायाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय बावन यशायाह अध्याय पावन हे स्योन जाग जाग अपना बल धारन कर हे पवित्र नगर यरुशलेम अपने शोभायमान वस्तर पहन ले क्योंकि तेरे बीच खतना रहित और अशुद्ध लोग फिर कभी प्रवेश न करने पाएंगे अपने उपर से धूल जार दे हे यरुशलेम उठकर विराजमान हो हे स्योन की बंदी पुत्री अपने गले के बंधन को खोल दे यहवा तो यो कहता है कि तुम जो सेंटमेंट बिग गए थे इसलिए अब बिना रुपया दिये छुड़ाए भी जाओगे फिर प्रभु यहवा यो भी कहता है कि मेरी प्रजाज जो पहले पहल मिस्र में परदेशी होकर रहने को गई थी और अशू रियोंक ने भी बिना कारण उन पर अत्याचार किया अब यहवा की यहवानी है कि मैं यहां क्या कर रहा हूँ जबकि मेरी प्रजा सेंटमेंट हर ली गई है यहवा की यहवानी है कि जो उस पर प्रभुता करते हैं उधम मचा रहे हैं और मेरे नाम की निंदा दिन भर लगातार होती रहती है इस कारण मेरी प्रजा मेरा नाम जान लेगी वह उस समय जान लेगी कि जो बाते कहता है वह यहवा ही है देखो मैं वही हूँ पहाड़ों पर उसके पाव क्या ही सुहावने हैं जो शुभसमाचार लाता है और शांती की बाते सुनाता है और कल्यान का शुभसंदेश शुभसमाचार और उद्धार का संदेश देता है और सियोन से कहता है कि तेरा परमिश्वर राज्य करता है सुन तेरे भरुए पुकार रहे हैं वे एक साथ जैजिकार कर रहे हैं क्योंकि वे साक्षात देख रहे हैं कि यहोवा सियोन को लवटाएगा हे यरुशलेम के खंडहरो एक संग उमंग में आकर जैजिकार करो क्योंकि यहोवा ने अपनी प्रजा को शांती दी है और यरुशलेम को छुडा लिया है यहवा ने सारी जात्रियों के सामने अपनी पवित्र भुजा प्रगट किये है और पृत्वी के दूर दूर के सब लोग हमारे परमिश्वर का किया हुआ उधार देख रहे है दूर हो दूर हो वहां से निकलाओ कोई अशुद्ध वस्तु मत चूओ उसके बीच से निकलाओ हे यहवा के पात्रों के दोने वालो अपने को शुद्ध करो क्योंकि तुमको उन उतावली से निकलना और न भागते हुए चलना पड़ेगा क्योंकि यहवा तुम्हारे आगे आगे अगुवाई करता हुआ चलेगा और इस्रायल का परमेश्वर तुम्हारे पीछे पीछे रक्षा करता चलेगा देखो मेरा दास बुद्धी से काम करेगा वहां उच्छा महान और अती महतुपुर्ण हो जाएगा जैसे बहुत से लोग तुझे देख कर चकित हुए क्योंकि उसका रूप यहां तक बिगडा हुआ था कि मनुष्र कासा न जान पड़ता था और उसकी सुन्दरता भी आदमियों किसी नरह गई थी वैसे ही वहां बहुत सी जातियों को पवित्र करेगा और उसको देख कर राजा शान्त रहेगे क्योंकि वे ऐसी बात देखेंगे जिसका वर्नन उनके सुन्ने में भी नहीं आया और ऐसी बात उनकी समझ में आएगी जो उन्होंने अभी तक सुना भी न था ये शया है भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय त्रेपन ये शया है भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय बावन ये शया है अध्याय पावन हे सियोन जाग जाग अपना बल धारन कर हे पवित्र नगर यरुशलेम अपने शोभायमान वस्तर पहन ले क्योंकि तेरे बीच खतना रहित और अशुद्ध लोग फिर कभी प्रवेश न करने पाएंगे अपने उपर से धूल जार दे हे यरुशलेम उठकर विराज मान हो हे सियोन की बंदी पुत्री अपने गले के बंधन को खोल दे यहोवा तो यो कहता है कि तुम जो सेंटमेंट बिग गय थे इसलिए अब बिना रुपया दिये छुड़ाए भी जाओगे